नमस्कार, आज मैं आपका ध्यान इस वीडियो में millets पर लाना चाहूँगी। millets यानी बाजरा, ज्वार, बकव्हीट, kodo millet, रागी वगैरह। ये सारे millets हमारे दादी नानी बड़े प्यार से खुशी से खाते थे, लेकिन आजकल इन सभी अनाज का महत्व कई गुना अधिक हो गया है। millets दिखने में काफ़ी छोटे छोटे होते हैं, लेकिन न्यूट्रिशन से भरपूर होते हैं और ये सुपर फूड की तरह माना जाता है। ये सभी प्रकार के millets खाने से आपको काफ़ी ऊर्जा मिलती है, एनर्जी मिलती है और ये न्यूट्रिएंट्स, मिनरल्स और विटामिन से भरपूर होते हैं। हमें इन millets का मूल्य जानना चाहिए और अपने रोज़मर्रा के डाइट में इन्हें शामिल करना चाहिए। आज मैं आपको ये सारे 5 millets की अलग अलग रेसिपीज़ बताऊंगी। पहला है रागी पॉरिज। रागी में कैल्शियम की मात्रा भरपूर होती है और ये हड्डियों के लिए काफ़ी लाभदायक साबित होती है। इस रेसिपी के लिए आपको 3 बड़े चम्मच रागी का आटा, आधा कप दूध और आधा कप पानी चाहिए। मिठास अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। एक पैन में रागी का आटा डालें और थोड़ा भून लें, फिर पानी डालकर उसे मिला लें। अब इसमें दूध डालकर अच्छी तरह घुमाते रहें, घुमाते रहें जब तक कि वो पूरा मिक्सचर एकाकार नहीं हो जाता। मिठास के लिए आप इसमें गुड़ डाल सकते हैं। फिर अच्छे से वापस मिलाएं जिससे एक अच्छी कंसिस्टेंसी हो जाए। बस आपका हेल्दी रागी पॉरिज तैयार है। ध्यान रहे, अगर आप खजूर का उपयोग कर रहे हैं तो खजूर को अच्छी तरह से छोटे छोटे टुकड़े करें, उन्हें ब्लेंड करें, मिक्सर में डालें और फिर इनके साथ मिक्स करें। दूसरा है बाजरा खिचड़ी। बाजरा में बहुत ज़्यादा फाइबर होता है जो डाइजेशन में काफ़ी मदद करता है। इसमें मैग्नीशियम की मात्रा काफ़ी प्रचुर है जो दिल की सेहत को बेहतर बनाता है। खिचड़ी के लिए आपको 1/4 कप भिगा हुआ बाजरा चाहिए जिसे आप 8 घंटे के लिए भिगो कर रखें। 1/4 पीली मूंग दाल, एक छोटा कटा हुआ टमाटर, 1/4 कप कटे हुए गाजर, थोड़े हरे मटर के दाने, एक छोटा चम्मच घी, आधा छोटा चम्मच जीरा, नमक स्वादानुसार, हल्दी, हींग। अब इसे पकाना है, इसलिए प्रेशर कुकर में बाजरे के साथ में सारी चीज़ें भी साथ में डाल दें। प्रेशर कुकर को बंद कर दें, मीडियम आंच पर रखें, 4 सीटी तक चलने दें। इसके बाद आप एक पैन में अलग से एक छोटा चम्मच घी डालें। यहाँ जीरा, हींग, हल्दी डालकर उसे थोड़ा चलाएं। फिर इसे खिचड़ी में डाल दें, बघार कर दें और उसे अच्छे से घुमा लें। कुकर को 2 मिनट बंद रहने दें ताकि सारे फ्लेवर्स अंदर घुल जाएं। आपकी स्वादिष्ट बाजरा खिचड़ी तैयार है। इसे लंच या डिनर में खा सकते हैं। तीसरा है ज्वार उपमा।
ज्वार में फाइबर भरपूर मात्रा में होता है। इससे आपका डाइजेशन बहुत अच्छा हो जाता है और आप लंबे समय तक अपने आप को भरा हुआ महसूस करते हैं, भूख नहीं लगती। अगर आप अपना वजन कम करना चाहते हैं या मैनेज करना चाहते हैं तो ज्वार आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। आपको 1/4 कप ज्वार का आटा, आधा छोटा चम्मच तेल, 1/4 चम्मच राई, 1/4 चम्मच उड़द दाल, चुटकी भर हींग, एक बड़ा चम्मच रवा सूजी, 1/4 कप उबले हुए टमाटर, 1/4 कप कटी और उबली हुई गाजर, स्वाद अनुसार नमक, धनिया के पत्ते, कड़ी पत्ते चाहिए। ज्वार उपमा बनाने के लिए एक पैन में तेल गरम करें। इसमें राई, उड़द दाल, हींग और कड़ी पत्ता डालें। जैसे राई फटने लगे उसमें ज्वार और रवा डालकर उसे थोड़ी देर सौते करें। अभी इसमें टमाटर, उबले हुए गाजर और मटर डाल दें और फिर नमक और धनिया के पत्ते डालें। इसमें पानी डालकर थोड़ा घुमाएं। मीडियम आंच तक तब तक पकाएं जब तक आपकी कंसिस्टेंसी सही नहीं हो जाती। ज्वार को सब्जियों के साथ भी पकाया जाता है और उपमा बनाया जाता है, लेकिन ये उपमा आपको समझ में आएगा कि काफ़ी स्वादिष्ट हो जाता है। चौथा, बकव्हीट पैनकेक। बकव्हीट बिल्कुल भी गेहूं से संबंधित नहीं है, बल्कि ये ग्लूटेन फ्री होता है। ये प्लांट बेस्ड प्रोटीन का सोर्स है। ये एंटीऑक्सीडेंट प्रदान करता है। इससे ब्लड सर्कुलेशन में काफ़ी सुधार होता है। इससे कोलेस्ट्रॉल लेवल कम होता है। पैनकेक बनाने के लिए आपको 1/8 कप बकव्हीट या कुट्टू का आटा चाहिए, एक छोटा चम्मच दही, 1/8 कप दूध, स्वादानुसार थोड़ा हल्दी पाउडर, हींग, चुटकी भर अदरक का पेस्ट, धनिया के पत्ते और 1/4 चम्मच तेल चाहिए। इसे बनाने के लिए आप एक कटोरे में कुट्टू और दही डालें और थोड़ा पानी डालकर इसे घुमा लें। इसे 1 से 2 घंटे के लिए साथ में भिगो कर रखें। इस मिश्रण में अदरक का पेस्ट, हल्दी पाउडर, हींग, नमक और दूध डालकर इसे तब तक मिक्स करें जब तक ये स्मूथ बैटर नहीं बन जाता। तवा गरम करें, थोड़ा तेल लगाएं, इसमें थोड़ा पैनकेक का बैटर डालें और इसे मीडियम आंच पर पकने दें। इसे तब तक पकाएं जब तक ये दोनों साइड से ब्राउनिश नहीं हो जाता। इन पैनकेक्स में भरपूर फ्लेवर और न्यूट्रिशन होता है। ये ब्रेकफास्ट और स्नैक्स के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। आप इसे चटनी के साथ खा सकते हैं। पांचवा, कोडो millet पुलाव। ये पुलाव आयरन, मैग्नीशियम और कैल्शियम से भरपूर है। ये आपकी हड्डियों को मजबूत करता है, मसल्स की फंक्शनिंग को बेहतर करता है और संपूर्ण स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा है। पुलाव बनाने के लिए आपको आधा cup kodo millet, 3/4 cup mixed vegetables जैसे गाजर, बीन्स, कॉर्न्स, हरा कैप्सिकम, और टमाटर, मटर के थोड़े दाने, आधा चम्मच तेल, एक तेज पत्ता, आधा चम्मच जीरा, कुछ कड़ी पत्ते, चुटकी भर हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, 3/4 कप पानी, नींबू जूस और अदरक का पेस्ट, 1/4 कप कटे हुए पुदीने के पत्ते, 1-2 लौंग, आधा इंच दालचीनी का टुकड़ा, एक इलायची और एक छोटा चम्मच सौंफ चाहिए। पुलाव बनाने से पहले सौंफ, दालचीनी, इलायची इन सबको ब्लेंडर में पीस लें और कोडो millet को आधा घंटे के लिए पानी में भिगोएं। पुलाव बनाने के लिए प्रेशर कुकर में तेल गरम करें, उसमें तेज पत्ता डालें, कड़ी पत्ता डालें और उसे अच्छी तरह घुमाएं। अब इसमें कटी हुई सब्जियां डाल दें और इसे 2 मिनट के लिए सौते करें। भीगे हुए कोडो millet को धोकर अच्छी तरह उसे प्रेशर कुकर में डाल दें। इसमें चुटकी भर हल्दी, पिसा हुआ मसाला और फिर उसमें पानी डालकर उसे मिक्स कर दें। प्रेशर कुकर बंद करें और फिर मीडियम आंच पे 5 मिनट के लिए उसे पकाएं। इसमें फिर धनिया के पत्ते डालकर इसे गर्मा गर्म खाएं। ये स्वादिष्ट पुलाव ज़रूर खाएं और अपनी सेहत को बेहतर बनाएं। ये सभी 5 millet recipes आपको काफ़ी सारा पोषण देगी और स्वाद भी। आप दिन में गेहूं या चावल की जगह ये 5 millet अपने डाइट में शामिल कर सकते हैं। अक्सर चावल या गेहूं से आपको सभी तरह का पोषण नहीं मिलता, इसीलिए अपने डाइट में ये सारी जो चीज़ें बताई है उसमें से कुछ ना कुछ ज़रूर शामिल करें, अपने पोषण को अच्छा करें, स्वस्थ रहें, हेल्दी रहें, बस ध्यान दें। शुभमस्तु। नमस्कार।